हेलो बच्चों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Bharat educational centre. क्या नाम है बच्चों? Bharat educational centre. उसके अंतर्गत PCS मार्गदर्शक की क्लास में हम लोग आज जीव विज्ञान के टॉपिक मतलब बायोलॉजी का टॉपिक जल पढ़ेंगे बच्चों, जल। क्योंकि ये टॉपिक पढ़ने का तो नहीं है बहुत, इसके बारे में सभी लोग जानते हैं, लेकिन अब हमने शुरुआत किया था पोषण से, न्यूट्रिशन से। तो बच्चों न्यूट्रिशन में, न्यूट्रिशन मतलब पोषण, पोषण में बच्चों Water का भी बहुत बड़ा रोल है, जल का। आप जानते हैं जल हमारी शरीर में 70 से 75 प्रतिशत है, या मान लीजिए पैंसठ से 70 प्रतिशत है, ये कह सकते हैं पैंसठ से 70 प्रतिशत है। कितना? पैंसठ से 70 प्रतिशत पानी शरीर में है। ठीक है, ये जो वैल्यू है बच्चों, ये थोड़ा बहुत रेंज इसका आगे पीछे हो सकता है, लेकिन कहने का मतलब ये जो Water है, जल है, ये जल बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट है। आप जानते हैं कि हम जो भी खाद्य पदार्थ खाते हैं उनमें ज़रूर कुछ Water की मात्रा होती है। क्यों? क्योंकि हमारी शरीर, देखिए बच्चों एक चीज़ जान लीजिए कि शरीर में हमारे जिस चीज़ की आवश्यकता है उसे ईश्वर ने पहले से ही सब कुछ दिया हुआ है। अब जल की जो आवश्यकता हमारे शरीर को क्यों है? क्योंकि जल हमारे शरीर में पहले से विद्यमान है, चाहे वो फ्लूइड के रूप में, चाहे एक्सेस Water के रूप में, या किसी भी तरीके से वो फ्लूइड जो है मेंटेन है। इसीलिए हमें Water की ज़रूरत बहुत होती है। अब ये जल का मतलब बच्चों, ये जो जल लिखा है, जल, हम जल का सेवन कब करते हैं? इस जल से आप एक बात समझिए कि जब हमको जलता है, मतलब कुछ इन्फ्लामेशन जैसा होता है, इन्फ्लामेशन मतलब जलन, ये वाला जलन नहीं है, इसे गलत दिशा में नहीं ले जाएंगे। जलन मतलब इन्फ्लामेशन, जिसमें साथ में स्वेलिंग भी आ जाती। क्या आ जाती बच्चों? स्वेलिंग, सूजन। ये तो एक बात हुई, समझाने की बात हुई, इसका कोई लेना देना इससे नहीं है। बच्चों आप समझ सकते हैं कि जल जो है हमारे शरीर के लिए कितना इम्पोर्टेंट है। इसीलिए हमें अपने शरीर में किसी भी खाद्य पदार्थ को सेवन करने से पहले ये जरूर देखें कि उसमें Water की क्वांटिटी क्या है, Water की मात्रा क्या है बच्चों।
अब देखिए, वैसे तो एक बात हमने लिख दिया है, जल क्या है बच्चों, ये सबसे उत्तम घोलक है। मतलब ये जल क्या है, वो तो Water क्या है, सॉल्वेंट। अगर हम थोड़ा केमिस्ट्री की बात करें, रसायन विज्ञान की बात करें, अगर हम केमिस्ट्री की बात करें बच्चों, तो Water क्या है, सॉल्वेंट है। इसी सॉल्वेंट की सबसे ज़्यादा नीड हमारे शरीर को है, क्योंकि ये वर्ल्ड, ये जो है इन्वायरमेंट में भी प्रचुर मात्रा में है जल, इसीलिए हमें जल का सेवन जरूर करना चाहिए। अब आप जानते हैं कि हम जितना लीटर पानी कंज्यूम करते हैं, लगभग उसी के फलस्वरूप हम यूरिन पास आउट भी करते हैं। क्योंकि आपको पता है कि हमारा जो एक्सक्रीटरी मटेरियल होता है बच्चों, फीकस, फीकल मैटर जो होता है, उसमें भी Water का थोड़ा कंटेंट है ठीक ठाक। नाइट्रोजनस वेस्ट में भी हमारे Water है और हम Water इंटेक भी करते हैं। तो हमारे शरीर में सॉल्वेंट, जैसे आपने देखा होगा कि जल की मात्रा जैसे ही कम होती है तो क्या हो जाता है बच्चों, फीवर, जिसको हम कहते हैं बुखार। बुखार क्यों होता है? क्योंकि हमारे शरीर में जो जल की मात्रा है, जो पोषक तत्व हमारे शरीर में फ्लूइड के माध्यम से हैं, वो जब सूख जाते हैं तो हमें फीवर हो जाता है, या उनमें इन्फ्लामेशन हो जाता है, जो अभी हमने लिखा था इन्फ्लामेशन। ठीक है, कहने का मतलब आप समझ सकते हैं कि Water हमारे लिए कितना महत्वपूर्ण है। जल जब हमारे शरीर में प्रचुर मात्रा में जल होता है तो हमारी शरीर का विकास भी अच्छी तरीके से हो पाता है, या ये कहें कि हमारे शरीर के अंदर जितने सेल्स हैं उन सेल्स में जो भी फ्लूइड है Water के रूप में, जब वो सही मात्रा में होते हैं तो हमारी सेल का विकास होता है, इनडायरेक्टली हमारी शरीर का भी विकास होता है। ठीक है, इसलिए Water जो है बच्चों, अब आप देखिए क्या है, ब्लड है तो भी उसमें Water कंटेंट है। अगर हम टिश्यू फ्लूइड की बात करें तो है ही, ठीक है। यूरिन की बात करें है, फीकल मैटर की बात करें अगर हम तो उसमें भी जल है, ठीक है। अब आप देखिए कि हमारे शरीर में जल की क्या स्थिति है, ठीक है। अब सबसे मेन चीज बच्चों, स्वेटिंग, पसीना जब होता है तो क्या होता है, जल के साथ NaCl भी निकलता है। पसीना में बच्चों क्या होता है, Water के साथ कुछ एक्सक्रीटरी मटेरियल और उनके साथ बच्चों एक्सक्रीटरी मटेरियल और प्लस क्या होता है, NaCl बच्चों, NaCl। इसीलिए आप देखेंगे जब बहुत ज़्यादा स्वेटिंग हो जाती, पसीना हो जाती तो हमें थकान महसूस होती, और जब थकान हमें महसूस होती है तो हम क्या करते हैं बच्चों, ग्लूकॉन डी लेते हैं, मतलब ग्लूकोज लेते हैं, चीनी, ठीक है, शुगर। तो जल की हमारे शरीर में या हर जगह जल की मात्रा बहुत ज़रूरी है बच्चों। और हाँ, इन बातों के बीच में, इन बातों के बीच में बच्चों एक जो सबसे ज़रूरी बात है, इन बातों के बीच में जो सबसे ज़रूरी बात है बच्चों, वो क्या है? आपने स्लोगन पढ़ा है कि जल ही जीवन है। अब देखिए, ये स्लोगन आपने पढ़ा है कि जल ही जीवन है, मतलब जल है तो हम हैं, मतलब या ये कह सकते हैं जल है तो कल है, मतलब हमारा भविष्य इसी पर निर्भर है। हमारा भविष्य बच्चों किस पर निर्भर है, क्योंकि आपको पता ही है, अगर थोड़ा इवोल्यूशन की बात करें तो जो भी चीज़ें धरती पर हमें प्राप्त हुई वो सब कैसे हुई? जो बड़े-बड़े स्टेरॉयड थे उनके टकराने से जो चट्टानें बनी, चट्टान के बाद जो उनमें और फर्दर डिग्रेडेशन हुआ, उससे गैसेस निकली, गैसेस से फिर इन्वायरमेंट जो है पॉल्यूटेड हुआ, फिर उसके बाद बारिश हुई बच्चों। उन गड्ढों में जो गड्ढे बन चुके थे डिग्रेडेशन से, उन गड्ढों में फिर बारिश आई। तो वही हमारा क्या है, लाइफ का ओरिजिनेशन बच्चों कहाँ है? ओरिजिनेशन Water में ही तो है, Water में ही है। आप देखते हैं लाइफ की उत्पत्ति Water से ही है। अब जब हम Water बोल रहे हैं, जल बोल रहे हैं, तो इसको बिल्कुल ना भूलें कि इसका रासायनिक सूत्र क्या है, H2O। मतलब जल में क्या है बच्चों, हाइड्रोजन प्लस oxygen, hydrogen plus oxygen, ठीक है। इसीलिए ये जो Water है बच्चों, इसको जल कहते हैं, इसको पानी भी कहते हैं, और कई जगहों पर आपने सुना होगा बच्चों इसको नीर भी कहते हैं, नीर, ठीक है। पहली चीज, अगर हम इसके थोड़ा केमिस्ट्री रासायनिक की बात करें, अगर हम इसके IUPAC नाम की बात करें, कभी आपसे पूछ दे तो इसको हम IUPAC name कहते हैं ऑक्सीडेन। क्या कहते हैं बच्चों? ऑक्सीडेन, ठीक है, ठीक है। अगर हम इसके और भी एक नाम की चर्चा करें, अगर केमिस्ट्री के रूप में कभी आपसे पूछ ले, तो इसको हम एक्वा भी कहते हैं, एक्वा, ठीक है। एक्वा मतलब भी Water होता है। अब देखिए जल बच्चों क्यों जरूरी है। जल, जल इसलिए जरूरी है कि बच्चों जो हमारे शरीर में मेटाबॉलिज्म होता है, मेटाबॉलिज्म मतलब उपापचयी क्रियाएं, उनमें Water का बहुत बड़ा योगदान है। Water plays a key role, ठीक है बच्चों। मेटाबॉलिज्म में भी Water का बहुत उपयोग है, पहली बात। और ये एक सॉल्वेंट है, जैसा कि पहले भी लिखा था कि अगर सॉल्वेंट है तो इसके अंदर क्षमता है कि ये अपने अंदर सारी चीज़ों को, सारी चीज़ों को ये अपने अंदर रखता है। अब देखिए इसमें Water, जल, जल के जो फार्मूला है बच्चों एच टू ओ, उससे एक बात पता चलती है कि जल में बच्चों प्रचुर मात्रा में ऑक्सीजन है। और ऑक्सीजन क्या है? मतलब एयर, मतलब सर्वाइव, सर्वाइव करने की सबसे जरूरी चीज है। मतलब सर्वाइवल के लिए जो सबसे जरूरी बच्चों एयर, मतलब वही ऑक्सीजन जो हम O2 इनहेल करते हैं। जब हम O2 इनहेल करते हैं और CO2 एक्सहेल करते हैं, मतलब O2 जब हम सांस लेते हैं और एक CO2 जब सांस छोड़ते हैं तो क्या होता है, जब CO2 हमारे शरीर में भर जाता है ऑक्सीजन के साथ, मतलब जब हमारे कार्बन जुड़ जाता है तो CO2 बन जाता है, और CO2 हमारे शरीर में जब आता है तो क्या होता है बच्चों, उससे सफोकेशन। इसीलिए आपने देखा होगा कि कभी भी चक्कर या चक्कर तो मान लीजिए आप समझ रहे हैं, या किसी भी तरीके का मान लीजिए कि आपको सफोकेशन होता है, घुटन जिसको कहते हैं, घुटन, ठीक है, उस स्थिति में भी आदमी क्या होता है कि सबसे पहले Water लेता है, या किसी भी तरीके के इमरजेंसी सिचुएशन अगर आ जाती है, इमरजेंसी, तो हम उस समय घबराहट जब होती, जब एड्रीनलिन का काम बहुत तगड़ा होता है, तो घबराहट के समय भी कभी-कभी बच्चों आपने देखा होगा कि बीपी लो हो जाता है। और जब बीपी लो हो जाता है तो हम सबसे पहले क्या देते हैं बच्चों? O R S. O R S किसमें मिलाते हैं हम लोग? ओ आर एस किसमें मिलाते हैं? Water में। अगर Water ना हो, जल ना हो, तो क्या हम इसका घोल बना सकते हैं? और रही बात, आप ओ आर एस के बारे में जानते भी होंगे कि ओ आर एस क्या होता है, फिर भी हम थोड़ी सी चर्चा कर दे रहे हैं इसमें, ठीक है। ओ आर एस मतलब ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशन कह लीजिए, कहीं कहीं साल्ट भी लिखा रहता है, मतलब रिहाइड्रेशन। Water से बच्चों क्या है, Water, Water का जो ये लास्ट में ई आर है, ठीक है, ई आर, इससे हमको क्या पता चलता है बताइए? अगर Water के ई आर की हम बात कर लें, ई आर, ई आर से आप ये समझ सकते हैं एक्सक्रीटरी रिमूवल, ठीक। एक्सक्रीटरी रिमूवल में हमें क्या जरूरत है बच्चों? पानी। अब अगर हम ई आर हटा दें, ई आर हटा दें और केवल डब्ल्यू ए टी लिखें तो इसका मतलब क्या होता है? वाट। ठीक है, फिजिक्स में जो वाट होता है वो तो डब्ल्यू ए डबल टी होता है, लेकिन ये वाट का मतलब क्या? मतलब अगर किसी ने पानी नहीं पिया तो उसकी वाट लग जाएगी। मतलब पानी की कितनी ज़्यादा आवश्यकता है, पानी की आवश्यकता हमें होती है। अब देखिए पानी, अब आपको पता है कि हमारे शरीर में क्या है बच्चों, पाँच लीटर खून है। कितना है ये? पाँच लीटर खून। ब्लड कितना है? पाँच लीटर। इसी पाँच लीटर से हमें पैंसठ सत्तर साल के जीवन को अधिकतम पूरा करना पड़ता है, जो आजकल की लाइफ स्पान है। जो आजकल की लाइफ स्पान है वो पैंसठ से सत्तर है बच्चों। अब देखिए पैंसठ से सत्तर ईयर, तो उसमें ब्लड जो पाँच लीटर वही तो पूरे जीवन रहेगा। अब ब्लड के बढ़ाने का जो भी सिस्टम है उसमें क्या है, ब्लड क्या है, वही लिक्विड, वही वाटर। लिक्विड मतलब क्या, वाटर, ठीक है। अब अगर हमें अपने आप को सही रखना है तो हमारा ये जो ब्लड है, हमारे ब्लड में जो वाटर की, ऑक्सीजन की, वाटर का मतलब पानी से नहीं है ज़्यादा, वाटर का मतलब बच्चों ऑक्सीजन से। अगर हमारे ब्लड में ऑक्सीजन की कमी हो जाए तो आप बताइए क्या होगा, सी ओ टू ज़्यादा हो जाएगा, ब्लड वेसल फट जाएंगी। मतलब आप सोचिए कि छोटा सा चीज़ पानी कितनी ज़्यादा महत्व रखता है अपने जीवन में। अब भाई हमने लिख भी दिया स्लोगन, जल ही जीवन है या जल है तो कल है। मतलब हमें वाटर, पहली बात तो एक चीज़ जान लीजिए, सेव वाटर। अगर हमें लंबा जीवन जीना है तो पृथ्वी पर, मतलब लैंड पर, तो हमें क्या करना होगा बच्चों, उसकी क्या थेरेपी है, सेव वाटर। हमें वाटर को बचाना होगा, ठीक है। ये तो एक अलग टॉपिक है, लेकिन है इन्वायरमेंट और बायोलॉजिकली। अब वाटर कैसे सेव करना, जैसे अगर आपने याद हो तो हमने पिछले एक दो लेक्चर में मैंने बताया था, खासकर वसा वाले लेक्चर में, कि जो कंगारू रैट होता है या जो कैमल होता है उसके जो हम्प होता है उसमें वाटर कुछ वो प्रचुर मात्रा में वाटर वहाँ रखा रहता है फैट के रूप में, तो वही ऑक्सीडेशन करता है फैट का, वाटर जो है उसको मिल जाता है। मतलब देखिए कि रेगिस्तान में पानी की कमी हो सकती है, उस चक्कर में ऊपर वाले ने कैसा जो है सिस्टम बनाया है कि पानी की रिक्वायरमेंट सबकी पूरी होनी चाहिए। अच्छा, पानी, वाटर जो है बच्चों ना, वाटर शरीर के डिटॉक्सिफिकेशन के लिए, वही फिकेशन के लिए बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप वाटर डेली पीते हैं आपके शरीर में गर्मी नहीं होगी और किसी भी तरीके के पिंपल्स या कुछ ऐसी चीज़ें जो बायोलॉजिकली होती हैं वो शायद ना हो, ठीक है। क्यों? क्योंकि वाटर इंटेक करना बहुत ज़रूरी है, ठीक।
अब Water से एक बात समझ में आई बच्चों कि इसका जो पीएच होता है बच्चों, पीएच इसका सेवन होता है। अब आप बताइए, आप पीएच, पीएच मतलब तो आप जानते ही हैं, पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन। पीएच मतलब पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन, ठीक है बच्चों। अब पीएच इसका सात होता है। आप एसिडिक, बेसिक और न्यूट्रल तीन तरीके के पीएच पढ़े होंगे, तीन तरीके के पीएच पढ़े होंगे, ठीक है, एसिडिक, बेसिक और न्यूट्रल। तो अब आप बताइए बच्चों कि Water किसमें आता है, Water किसमें आएगा, एसिडिक है कि बेसिक है कि न्यूट्रल है? क्या आप सोच पा रहे हैं कि जल को हम किसमें रख सकते हैं? पृथ्वी पर बच्चों जो हमने बताया था करीब सत्तर, सत्तर बहत्तर प्रतिशत मान के चलिए कि सत्तर से बहत्तर के आसपास पानी जो है हमारे इन्वायरमेंट में, जो कि समुद्र में, महासागर में, सागर में, जितने भी तरीके के हमारे Water से संबंधित जगह पृथ्वी पर है, वो कितनी है, सत्तर से बहत्तर परसेंट। उसी के हिसाब से हमारे शरीर में भी बच्चों, बच्चों ये जो होता है न्यूट्रल होता है बच्चों, तभी तो हम पी पाते हैं ना कि एसिडिक ना ही बेसिक, बिल्कुल न्यूट्रल। इसी न्यूट्रल के वजह से ही तो हम इसमें किसी भी चीज़ को ऐड करते हैं या मिक्स करते हैं तो क्या होता है, ऐड करने पे या मिक्स करने पे वो अपनी संरचना में इसको ढाल लेता है। इसीलिए Water, अभी देखिए सॉल्वेंट तो मैंने लिखा था, लेकिन एक चीज़ और लिखना चाहिए कि गुड सॉल्वेंट, सबसे अच्छा सॉल्वेंट होता है Water, ठीक है। अब देखिए Water कितनी ज़्यादा ज़रूरत है हमको अपने शरीर में पानी की। एक छोटी सी चीज़ बच्चों Water, लेकिन वही Water कितनी ज़्यादा मात्रा में और कैसे क्या लेना है उसका बहुत बड़ा जो है वो है, क्या कहते हैं, रोल है बच्चों। अच्छा, Water मतलब पानी, पानी किस लिए भी जरूरी है बच्चों? ये पानी जो है बच्चों, ये हमारे शरीर में एसिड बेस बैलेंस का काम करता है। और आप जानते हैं कि कोई भी चीज़ इक्विलिब्रियम के तरफ ही शिफ्ट होना चाहती है, इक्विलिब्रियम, ठीक है, मतलब एसिड बेस बैलेंस। अब बैलेंस ही तो जीवन है बच्चों। बैलेंस से एक चीज़ और समझ लीजिए कि Balanced Diet, अब Balanced Diet में आप जानते होंगे Balanced Diet क्या होता है। Balanced Diet वो ऐसा खाना जिसमें हमें प्रचुर मात्रा में कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, विटामिन, मिनरल और साथ में Water जरूर हो, तो उसको हम Balanced Diet कहते हैं। मतलब Balanced Diet या Water का लगभग एक समान रोल है हमारे शरीर में, ठीक है। और हाँ, पानी पीने से बच्चों, खासकर सुबह पानी पीने से चेहरे में चमक आती है, इसलिए आप पानी जरूर पिएं। इसकी डेंसिटी की बात कर लेते हैं बच्चों। डेंसिटी, घनत्व कितना? 4 डिग्री सेंटीग्रेड। ये शायद आप लोगों ने पढ़ा भी होगा कि 4 डिग्री सेंटीग्रेड जो है इसकी डेंसिटी होती है, किसकी? Water की, ठीक है। पानी, नीर, जल, ठीक है। और एक चीज जाने रहिएगा बच्चों, ये मन में लोगों के होता है कि पानी पीते हैं तो ऊर्जा आती होगी, लेकिन बच्चों ऐसा नहीं है। पानी शरीर में ऊर्जा नहीं प्रदान करता, एक चीज जान लीजिएगा। बस ये क्या करता है, टेम्परेचर मेंटेन कर सकता है बच्चों, टेम्परेचर मेंटेनेंस का कार्य करता है। किसका? टेम्परेचर मेंटेनेंस का। मतलब जो Water है बच्चों, ये हमारे शरीर में ऊर्जा का केंद्र नहीं है कि हम इसको पिएंगे तो एनर्जी आ जाती है, वो ठीक है, हमें ऐसा महसूस होता है, लेकिन ये टेम्परेचर को केवल मेंटेन कर देता है। जब टेम्परेचर मेंटेन हो जाता है तो फिर सारी चीज़ें यथावत उसी स्थिति में चलने लगती हैं, ठीक है। अगर देखा जाए तो Water से संबंधित जो कुछ बातें थीं वो हमने यहाँ पे की, ठीक है। अब थोड़ा सा हम लोग एक नए टॉपिक को पढ़ लेते हैं, क्योंकि आज का लेक्चर छोटा था Water से संबंधित और कोई चीज़ हमें नहीं लगता है बतानी है। Balanced Diet की बात की तो Balanced Diet पढ़ लेते हैं, ठीक है। अब Water के लिए एक चीज़ जान लीजिए, आपने पढ़ा भी होगा कि रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सून, बिना पानी के सब कुछ खत्म।
तो पानी को आपको सेव करना है। अगर उसी से रिलेटेड एक बात करें Balanced Diet की, तो Balanced Diet क्या है कि मतलब प्रोटीन, विटामिन, मिनरल, फैट जितनी भी चीज़ें हैं ये सब शरीर में भोजन के रूप में होनी चाहिए। मतलब प्रोटीन, विटामिन, मिनरल, फैट ये सब शरीर में भोजन के रूप में होनी चाहिए। मतलब भोजन जब हम करें तो हमें इन, इन सब का ध्यान रखना है, तभी तो Balanced Diet का है। Balanced Diet का मतलब क्या है? एक ऐसा डाइट, इसको क्या कहते हैं बच्चों? डाइट, ठीक है, डाइट। आपने सुना होगा लोग कहते हैं हम डाइटिंग भी करते हैं, उसका मतलब क्या है कि हम सेलेक्टिव भोजन करते हैं। डाइट का मतलब क्या है? सेलेक्टिव फूड लेते हैं, सेलेक्टिव फूड। डाइट का मतलब ये है, डाइट का मतलब ये नहीं है बच्चों कि हम व्रत रहते हैं या नहीं खाते हैं। व्रत, व्रत तो बच्चों फास्ट होता है, वो तो फास्ट, वो तो फास्ट है, लेकिन डाइट का मतलब सेलेक्टिव फूड लेना, ऐसा फूड जो हमारे शरीर के लिए ज़रूरी हो, जैसे फ्रूट, वेजिटेबल, ठीक है, protein, vitamin, mineral, fat, pro, ये क्या नाम है, फ्रूट, वेजिटेबल, ठीक है, खासकर ग्रीन वेजिटेबल बच्चों, ग्रीन हरी पत्तेदार साग सब्जियां जिसको कहते हैं, ठीक है, तो वो Balanced Diet का रोल होती हैं। अगर हम Balanced Diet अच्छा लेते हैं बच्चों, अगर हम प्रचुर मात्रा में अच्छा Balanced Diet लेते हैं तो ये हमारे शरीर में मतलब वयस्क, वयस्क मनुष्य के शरीर में 3000 से 3500 किलो कैलोरी ऊर्जा, 3000 से बच्चों 3500 किलो कैलोरी ऊर्जा उत्पन्न करने लायक होता है। मतलब इतना एनर्जी हमें मिल सकता है अगर हम Balanced Diet लें अच्छे से, प्रोटीन, विटामिन, मिनरल, फैट और Water, उसको मत भूलिएगा। Balanced Diet में बच्चों कहीं ऐसा ना हो कि आप Water को निगलेक्ट कर दें, पानी, ठीक है बच्चों, इसकी भी उतनी ही महत्वता है जितनी और भी चीज़ों की। हमें Balanced Diet में ये भी देखना है कि पानी कितना लेना है जो शरीर के लिए उपयोगी हो। कहीं ऐसा तो नहीं कि सेल ड्राई हो जाए बिना पानी के, इसलिए शरीर की स्किन ड्राई हो जाए पानी के बिना, इसलिए हमें पानी को भी साथ ले चलना है, ठीक है।
अब यह ऊर्जा प्राप्त करने के लिए भोजन में लगभग 90 ग्राम प्रोटीन, 400 से 500 ग्राम कार्बोहाइड्रेट और 50 से 70 ग्राम वसा। अब देखिए बच्चों, इसमें क्या है, Balanced Diet में एक जो महत्वपूर्ण बात तो ये हो गई कि 3000 से 3500 के आसपास किलो कैलोरी ऊर्जा मिलती है जब हम इस तरीके की चीज़ खाते हैं। लेकिन अब अगर Balanced Diet में थोड़ा सा ये बात करें कि कौन सी चीज़ कितनी होनी चाहिए, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और फैट, ठीक है, इन सब की मात्रा आखिर कितनी होनी चाहिए खासकर, ठीक है। प्रोटीन तो लगभग 90, क्या 90 ग्राम, बिना यूनिट के तो कोई वैल्यू ठीक नहीं है। 400 से 500, 400 से 500 ग्राम। अब देखिए बच्चों, चूंकि प्रोटीन को डाइजेस्ट होने में टाइम लगता है और प्रोटीन में जो है ताकत भी ज़्यादा होती है, इसलिए इसको 90 ग्राम में ही मामला मेंटेन हो जाता है। लेकिन कार्बोहाइड्रेट क्या है कि इसको 400 से 500 ग्राम लेना पड़ता है, तब जाकर वो शरीर को लगता है। और 50 से 70, 50 से 70 ग्राम बच्चों वसा, फैट, ये भी चाहिए। मतलब हमें शरीर में इतनी चीज़ों का ध्यान जरूर रखना है कि हमारे खाने पीने में ये जो हैं पीसीएफ मतलब प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, फैट, इनकी इतनी मात्रा तो होनी ही चाहिए। मतलब ये आवश्यक, आवश्यकता की चीज़ें, आवश्यकता के मानक पोषक तत्व हैं। ये आवश्यक आवश्यकता के मानक पोषक तत्व है। मतलब इतना हमारे किसमें बच्चों, Balanced Diet या फूड जो हम कहते हैं फूड, ठीक है, F double O D food. और बच्चों संतुलित भोजन तो आप जानते हैं, संतुलित भोजन मतलब ये जो Balanced Diet का मतलब क्या है, संतुलित आहार। और आप जानते हैं जब कोई चीज़ संतुलन में होती है तो हमें हर चीज़ पर जो है फोकस अच्छे से करना आ जाता है, ठीक है। इसलिए हमें संतुलन बच्चों, जैसे कि Balanced Diet, अगर आप Balanced Diet लेंगे तभी आप बैलेंस में रह पाएंगे। इसीलिए कोशिश करें कि भोजन जो है Balanced Diet का हो, जिससे हमारे जीवन में बैलेंस मौजूद हो। जब तक आप छोटी-छोटी बातों से कुछ बड़ी बातों को रिलेट ना कर पाएँ, तब तक थोड़ा सा दिक्कत है, समझ लीजिए। इसलिए आप भी जब भी पढ़ें तो कॉपी पेन लेकर पढ़ें, लिख कर पढ़ें और रिलेट मतलब रिलेशन ज़रूर बनाएं आप लोग। रिलेट, रिलेशन किसमें, जो सब्जेक्ट आप पढ़ रहे हैं उससे रिलेटेड चीज़ों को जब आप पढ़ेंगे, मेमोराइज करेंगे तो चीज़ें आपको जल्दी से आसानी से याद हो जाएंगी, ठीक है। मतलब बैलेंस्ड, इसका, इसका नाम बच्चों कुछ और भी हो सकता था, आप संतुलित आहार भी रख दिया, Balanced Diet कुछ और रख सकता था, लेकिन नहीं, बैलेंस ही तो ज़रूरी है बच्चों, क्योंकि हमारे बॉडी को, हमारे बॉडी को क्या चाहिए, बी से बॉडी और बी से बैलेंस, ठीक है, बी से बॉडी, बी से बैलेंस, ये तो याद रहेगा। मतलब कोई भी चीज़ इक्विलिब्रियम को तो अटेन करना चाहती है, वही संतुलन शक्ति तक जाना चाहती है। जब हमारा दिमाग, हमारा मन मस्तिष्क, हमारा शरीर जब सब कुछ संतुलन में होगा तो हमें अपने लक्ष्य तक पहुंचने से कोई नहीं रोक पाएगा। इसलिए संतुलन बहुत ज़रूरी है बच्चों, ठीक है। तो आज दो ही मेन टॉपिक थे, Water और Balanced Diet. मैंने उतना ही पढ़ाया जितना आपके एग्जाम में प्रश्न आने की संभावना है, और उतना इसलिए पढ़ाया जिससे आप सारी चीज़ें एग्जाम के जो प्रश्न हैं उनको आप कंप्लीट कर सकें, ठीक है। तो आज का एक छोटा सा लेकिन बेहद महत्वपूर्ण सेशन था। क्या था बच्चों? जल और Balanced Diet, मतलब water and balance diet, water and balance diet. तो मैं आशा करता हूं कि आज के बाद से या आज से आप ये ज़रूर अपने जीवन में उतारेंगे कि मुझे पानी भी पीना है और Balanced Diet भी लेना है, जिसमें सारी चीज़ें, पोषक तत्व जितने भी हैं सब मौजूद है, जिससे हमारा जीवन बैलेंस रूप में चलता रहे। ठीक है बच्चों, तो आज का सेशन हम यहीं तक रखते हैं। भले छोटा सेशन था लेकिन ये बहुत महत्वपूर्ण था। इसके आगे की बात हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे, ठीक है। तब तक के लिए हम आपसे विदा लेते हैं, लेकिन आपको पढ़ते रहना है। जब आप पढ़ते रहेंगे तभी आप सक्सेस होंगे, ठीक है बच्चों। जय हिंद, जय भारत।